हेलो वेलकम साथियों, Devbhoomi Education Point में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम जो आपके लिए वीडियो लेकर आए हैं, ये हम EVS का वीडियो यहाँ पर आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। इससे पहले मैंने EVS को आप लोगों से बहुत ही अच्छे तरीके से डिस्कस किया है। इसके हमने पार्ट नौ पार्ट हम पहले ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। तो आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं ये दसवां पार्ट है दोस्तों इसका, ठीक है। तो दसवां पार्ट है, यानी कि हम नौ पार्ट जो है इसके प्रैक्टिस सेट आप लोगों के लिए अपलोड कर चुके हैं। ये प्रैक्टिस सेट जो होने वाले दोस्तों आपको टेट के लिए काम आएंगे, चाहे वो UTET हो या आपके लिए वो CTET हो, ठीक है, CTET हो, UTET हो या फिर किसी भी अदर स्टेट का टेट हो दोस्तों, वो सभी के लिए जो है ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्योंकि आप जानते हैं पर्यावरण जो होता है ना, पर्यावरण वाला पार्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है टेट के लिए। तो दोस्तों ज़्यादा बात ना करते हुए मैं आगे बढ़ता हूं और प्लीज़ वीडियो को आप लाइक ज़रूर कर लेना, ठीक है, वीडियो को आप लोग लाइक कर लेना। और आ, क्योंकि देखिए ये हमारा गुरु दक्षिणा जो है ना यही है दोस्तों, ठीक है। चैनल SUBSCRIBE नहीं किया तो वो भी आप कर लेंगे। चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन इस सेट का दोस्तों। तो सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के वन्य प्राणियों के संदर्भ में फ्लाइंग फॉक्स, देखिए फ्लाइंग फॉक्स या उड़ने वाली लोमड़ी क्या है भाई, उड़ने वाली लोमड़ी या फ्लाइंग फॉक्स किसे कहते हैं? तो देखिए आप चार ऑप्शन यहाँ पर है, तो इसका सही जवाब दोस्तों एक चमगादड़ है, ठीक है। ये एक चमगादड़ को जो है यहाँ पर मैंने देखिए आप इंग्लिश और हिंदी दोनों में आपको क्वेश्चन दिए हैं, ठीक है। तो ये एक चमगादड़ है, चमगादड़ को क्या कहा जाता है, फ्लाइंग फॉक्स कहा जाता है। देखिए जो टेरोपस वंश के चमगादड़ होते हैं ना, तो ये उड़ने वाली लोमड़ी या इनको फ्लाइंग फॉक्स कहा जाता है। टेरो टेरोपस मतलब टेरोपस, ठीक है। तो टेरोपस वंश के जितने भी चमगादड़ होते हैं ये सभी क्या होते हैं, फ्लाइंग फॉक्स के नाम से जाने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एशिया की सबसे बड़ी खारे पानी की झील। तो एशिया की सबसे बड़ी खारे पानी की झील पूछ रहा है आपसे, तो खारे पानी की झील कौन सी झील है, ये चिल्का झील है दोस्तों, ठीक है। तो चिल्का झील क्या है, एशिया की, कहाँ की, एशिया की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है, ठीक है। खारे पानी की झील एशिया की है। और ये कहाँ पर है दोस्तों, ये किस राज्य में है आपसे पूछा जाता है, तो ये किस राज्य में है, ये उड़ीसा में है, ठीक है, उड़ीसा में है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और ये पूरी खुर्दा और गंजम जिले में है, ठीक है। कहाँ पर है, पूरी, पूरी, ठीक है, पूरी खुर्दा जिला अगर पूछ लेता आपसे, ये खुर्दा और गंजम, ठीक है, ये तीन जिले हैं जिन जिलों में ये झील है, ठीक है। अगर राज्य पूछता आपसे तो उड़ीसा, अगर डिस्ट्रिक्ट पूछता तो ये तीन डिस्ट्रिक्ट में है ये वाले, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। National bureau of animal genetic resources, जिसको NBAGR भी बोला जाता है, तो इसके बारे में निम्नलिखित बयानों पर विचार करना है और उसके बाद आपको कौन सा सही कौन सा गलत आपको बताना है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर ये बोल रहा है कि ये पशुधन और पोल्ट्री जेनेटिक संसाधनों के संरक्षण और उपयोग के लिए काम करता है, ठीक है, NBGAR, ठीक है। NBAGR जो है पशुधन और पोल्ट्री जेनेटिक संसाधनों के संरक्षण और उपयोग में काम करता है, बिल्कुल सही है। दूसरा है ये पूर्व बस्तियों के लिए और खेत जानवरों के स्था स्वस्थांत संरक्षण के लिए तरीके तैयार करता है, ये भी ठीक है। यानी कि हमारा ऑप्शन कौन सा ठीक हो जाएगा, ऑप्शन सी ठीक होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे एक और बी दोनों सही हैं दोस्तों। ये पूछ रहा है इनमें से कौन सही है, तो फिर ये एक और बी दोनों सही है दोस्तों, ठीक है। आपको यहाँ पर पूरा ये डिटेल दिया गया है, आप इसको देख सकते हैं। National bureau of animal genetic resources जो है ये दोनों के क्षेत्र में ये काम करता है। आगे बढ़ते अगला क्वेश्चन है, इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान किस प्रदेश में है? दोस्तों इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान जो है ये छत्तीसगढ़ में, ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पर ठीक है। इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ में है दोस्तों, ठीक है। इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान अगर छत्तीसगढ़ में भी अगर आपसे खास स्थान पूछ लेगा तो या फिर जिला पूछेगा तो ये कौन से जिले में है? बीजापुर जिले में है, ठीक है। बीजापुर जिले में इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ के बीजापुर जिले में है, ठीक है। अगर इसका क्षेत्रफल आपसे पूछता है, ठीक है, क्षेत्रफल अगर आपसे पूछ लिया तो इसका क्षेत्रफल सत्ताईस सौ निन्यानबे पॉइंट जीरो आठ वर्ग किलोमीटर, ठीक है। तो इसका क्षेत्रफल कितना है? सत्ताईस सौ निन्यानबे दशमलव आठ वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है दोस्तों। और यहाँ पर अगर पूछता है किस चीज़ के लिए ये फेमस है, ठीक है, किस चीज़ के लिए फेमस है, तो ये किस चीज़ के लिए फेमस है दोस्तों? जंगली भैंसों के लिए, ठीक है, जंगली भैंसों के लिए फेमस है। तो यहाँ पर जंगली भैंसें बहुत अधिक मात्रा में निवास करते हैं। इतनी चीज़ें आपको यहाँ से ध्यान रखनी है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच, पिन घाटी राष्ट्रीय उद्यान किस प्रदेश में है? भाई पिन घाटी राष्ट्रीय उद्यान आपसे पूछ रहा है, तो पिन घाटी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? ये हिमाचल प्रदेश में है दोस्तों, ठीक है। पिन घाटी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में है। और अगर हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो दो, दो डिस्ट्रिक्ट में फैला हुआ था, ठीक है। कौन से डिस्ट्रिक्ट में फैला हुआ है? इन दो डिस्ट्रिक्टों में ये फैला हुआ है। नंबर एक तो है लाहौल, ठीक है, लाहौल, लाहौल सॉरी लाहौल। और दूसरा डिस्ट्रिक्ट कौन सा है दोस्तों? दूसरा डिस्ट्रिक्ट है स्पीति, ठीक है, स्पीति। इन दो डिस्ट्रिक्टों में फैला हुआ है। और अगर प्रदेश पूछता है आपसे तो कहाँ पर है ये? हिमाचल प्रदेश के कौन कौन से जिलों में? लाहौल और स्पीति दो जिलों में फैला हुआ है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ को। अगला क्वेश्चन है, पंपदुम शोला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? भाई पंपदुम शोला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो ये कहाँ पर है दोस्तों? ये केरल में है, ठीक है। पंपदुम शोला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? ये केरल में है, ठीक है। और इसके बाद इसमें एक जो इम्पोर्टेंट चीज़ थोड़ा सा बता दूं, ये एक केरल के पास में एक शहर है, ठीक है। कौन सा शहर है ये चीज़ ध्यान रखो आप, तो इसका नाम है मरा मरायूर, मरायूर, ठीक है। तो मरायूर एक शहर है केरल में, ठीक है, जो इसके पास है। तो इसमें दोस्तों एक जो इम्पोर्टेंट चीज़ यहाँ से और निकल के आती है वो भारत के छोटे राष्ट्रीय उद्यानों में से एक है। ये भारत के जो है छोटे राष्ट्रीय उद्यानों में से एक है। और इसके अगर क्षेत्रफल कहीं पर आपसे पूछ लिया जाता है, इस पंपदुम शोला का क्षेत्रफल अगर पूछ लेता आपसे तो क्षेत्रफल आप बता देंगे 1.32 वर्ग किलोमीटर, ठीक है, इसका क्षेत्रफल। यानी कि ये भारत के जो छोटे से छोटे राष्ट्रीय उद्यान है उनमें से ही एक इसको माना जाता है। एक दशमलव तीन दो वर्ग किलोमीटर में ही केवल ये फैला हुआ है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। मांडला प्लांट जीवाश्म, अच्छा चलिए, मांडला प्लांट जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? मंडला प्लांट जीवाश्म, देखिए अब ये जीवाश्म शब्द इससे जुड़ गया है तो आपको इस पर ध्यान देना होगा, ठीक है। तो मंडला प्लांट जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? एम पी एन पी कहाँ पर है भाई? तो ये कहाँ पर है दोस्तों? ये मध्य प्रदेश में। ऑप्शन सी पर ध्यान देंगे आप, ये कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है दोस्तों। इसके जो है मध्य प्रदेश में ये उद्यान है, ये जीवाश्म यहाँ पर जीवाश्म के लिए है। और इसका अगर क्षेत्रफल की बात आपसे पूछा जाए कहीं पर तो इसका क्षेत्रफल बहुत ज़्यादा क्षेत्रफल इसका है, यानी कि किलोमीटर में नहीं, ये मीटर में है, तो लगभग सत्ताईस अट्ठाईस किलोमीटर में ये फैला हुआ है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं कितना मीटर में आपको बता देता हूँ मैं, और दो लाख चौहत्तर हज़ार एक सौ, ठीक है, दो लाख चौहत्तर हज़ार एक सौ मीटर स्क्वायर में ये फैला हुआ है, ठीक है, ये इतने में ये फैला हुआ है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कोई मध्य प्रदेश में जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान है। और इसकी अगर स्थापना हो सकता है स्थापना अगर आपसे पूछ ले पूछ लेता है तो इसकी स्थापना कब हुई थी? स्थापना इसकी हुई थी दोस्तों 1983 में, ठीक है। 1983 में मंडला प्लांट जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना हुई थी भाई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है पुली बैज वन्यजीव अभ्यारण्य किस प्रदेश में है? ठीक है, पुली बैज वन्यजीव अभ्यारण्य किस प्रदेश में है अगर आपसे पूछता है तो इसका सही आंसर हो जाएगा नागालैंड, ठीक है। तो नागालैंड में है ये वन्यजीव अभ्यारण्य दोस्तों, ठीक है। अब एक चीज आपको ये ध्यान रखना है, इसका क्षेत्रफल, ठीक है, इसका क्षेत्रफल आपसे पूछ सकता है कहाँ पर है पूछ सकता है, उसके बाद क्षेत्रफल पूछ सकता है, तो 923 हेक्टेयर में ये फैला हुआ है दोस्तों, ठीक है। तो कितने में फैला हुआ है? 923 हेक्टेयर में ये फैला हुआ है ये पूरा क्षेत्र। और अगर आपसे पूछ लेता है कौन सा डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है, नागालैंड के अंदर कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, तो डिस्ट्रिक्ट इसका कौन सा है दोस्तों? कोहिमा, ठीक है, कौन सा डिस्ट्रिक्ट है? कोहिमा इसका डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान रखनी है, इतनी चीजें यहाँ से। उसके बाद बढ़ते हैं आगे, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ है, सिरेटोको राष्ट्रीय उद्यान किस देश में है? सिरेटोको राष्ट्रीय उद्यान किस देश में है? राष्ट्रीय उद्यान से मैंने यहाँ पर ज़्यादा क्वेश्चन उठा रखे हैं क्योंकि जितने भी सेट हैं हर किसी सेट में आपको किसी न किसी विशेष से ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इस सेट में हमने राष्ट्रीय उद्यान से और अभ्यारण्य से ज़्यादा क्वेश्चन रखे हैं, तो इनको अच्छे से डिटेल में देख लो आप। तो सिरेटोको राष्ट्रीय उद्यान किस देश में है? तो ये जापान में है, ठीक है। कहाँ पर है दोस्तों? ये जापान में है। आप यहाँ से एक दो चीज़ आपको ध्यान रखने है जो वो आ, वो चीज़ ध्यान रख लो, ठीक है। तो अगर इससे पूछ लेता है जापान के अंदर कौन से द्वीप समूह में है, ठीक है, तो कौन से द्वीप समूह में है, तो द्वीप समूह अगर पूछ लेता है तो आपसे कौन सा द्वीप समूह है ये दोस्तों? होक्काइडो, ठीक है। इसका नाम है हो आधा क पूरा क ई डू, ठीक है। वहाँ के नाम ही ऐसे होते हैं, तो वहाँ पर है। अगर इससे क्षेत्रफल आपसे पूछ लेता है, ठीक है, अगर क्षेत्रफल पूछ लिया जाए कहीं पर तो क्षेत्रफल इसका है three eighty six point three three square kilometre, ठीक है, तीन सौ छियासी दशमलव तीन तीन वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल है। और यहाँ पर अगर पूछता है कि सर्वाधिक मात्रा में क्या पाए जाते हैं, तो यहाँ पर सर्वाधिक मात्रा में क्या पाए जाते हैं दोस्तों? भूरे भालू, ठीक है, भूरे भालू यहाँ पर सर्वाधिक मात्रा में पाए जाते हैं, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी, इतनी चीज़ें इस राष्ट्रीय उद्यान से। उसके बाद उद्यानों से क्वेश्चन अब हम खत्म करेंगे। तो यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन है, चंदौली राष्ट्रीय उद्यान किस प्रदेश में है? लगभग जो है ये लास्ट क्वेश्चन होगा, चंदौली राष्ट्रीय उद्यान किस प्रदेश में है भाई, ठीक है। तो ये कहाँ पर है दोस्तों? ये महाराष्ट्र में है, ठीक है, महाराष्ट्र में है। ऑप्शन यहाँ पर को डी बिल्कुल सही हो जाता है आपका आंसर। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताऊं, ये तीन जिलों में फैला हुआ है महाराष्ट्र के अंदर, ठीक है। तीन जिले कौन कौन से हैं हम बात करते हैं डिस्ट्रिक्ट्स की, ठीक है। तो डिस्ट्रिक्ट की अगर बात करें तो कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, नंबर एक ये है तो है जो है सतारा, सतारा, ठीक है, सतारा। और दूसरा जिला कौन सा है दोस्तों? कोल्हापुर, ठीक है, कोल्हापुर। और तीसरा जिला कौन सा है दोस्तों? सांगली, ठीक है। ये तीन डिस्ट्रिक्ट हैं जहां पर महाराष्ट्र में चंदौली राष्ट्रीय उद्यान फैला हुआ है, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। और इससे आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये ध्यान रखनी है, इसका क्षेत्रफल आपसे पूछ सकता है, तो क्षेत्रफल इसका है तीन सौ सत्रह दशमलव छः सात स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है, इतना किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है, ठीक है। और उसके बाद दूसरा मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, जो यहाँ पर मेन मेन जो प्रजातियां पाई जाती है वो है एक यहाँ पर बंगाली बाघ, ठीक है। यहाँ पर कौन कौन से जानवर पाए जाते हैं, एनिमल्स कौन कौन से हैं, ठीक है। तो एनिमल्स कौन कौन से हैं यहाँ पर, एक तो बंगाली बाघ है यहाँ पर फेमस है, ठीक है, बंगाली बाघ इस उद्यान का फेमस है। दूसरा भारतीय तेंदुआ, ठीक है, भारतीय तेंदुआ, भारतीय तेंदुआ भी जो है फेमस है दोस्तों। उसके बाद आलसी भालू कहते हैं एक, ठीक है, आलसी भालू, तो आलसी भालू भी यहाँ पर है। और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर पाई जो है पाई जाती हैं। आगे बात करते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है आ, अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, स्टील उद्योग से उत्पन्न प्रदूषक कौन सा है भाई? तो स्टील उद्योग से उत्पन्न प्रदूषक कौन सा है, इसमें से आपको इसका आंसर बताना है। आप देखिए सबसे पहले स्टील उद्योग से सबसे ऑप्शन देख लेते तो ऑप्शन एक में सल्फर ऑक्साइड है, तो सल्फर ऑक्साइड भी क्या है, स्टील उद्योग से उत्पन्न होता है ये प्रदूषक, ठीक है, ये प्रदूषक भी जो है यहाँ से उत्पन्न होता है सल्फर ऑक्साइड। दूसरा है नाइट्रोजन ऑक्साइड, तो नाइट्रोजन ऑक्साइड भी दोस्तों सही है, यहाँ पर जो है स्टील उद्योग से ये भी उत्पन्न होता है। कार्बन मोनोऑक्साइड, तो कार्बन मोनोऑक्साइड भी जो है स्टील उद्योग से निकलता है, कार्बन डाइऑक्साइड भी स्टील उद्योग से निकलता है, यानी कि ये चार के चार जो है स्टील उद्योग से निकलने वाले, यानी कि हमारा ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, एक दो तीन चार, ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा दोस्तों ये वाला, ठीक है। तो ये सभी जो है स्टील उद्योग से निकलने वाले प्रदूषक हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है, आईची टाइगर से किससे संबंधित है? आईची टाइगर से जो है किससे संबंधित है? तो भाई ये किससे संबंधित है? जैव विविधता का संरक्षण से, जैव विविधता का संरक्षण से संबंधित है, यानी कि ऑप्शन ए यहाँ पर सीधा सीधा सही हो जाता है। तो दोस्तों आईजी टाइगर्स का उद्देश्य जैव विविधता का संघर्ष सॉरी संरक्षण करना है, ठीक है। तो इसका ये क्या है, इसका उद्देश्य है, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़े। कौन सी एनजीओ भारत की पर्यावरणीय रिपोर्ट देती है? भाई कौन सी एनजीओ है जो भारत की पर्यावरणीय रिपोर्ट देती है? तो भाई ये कौन सी है? डेवलपमेंट अल्टरनेटिव्स है, ठीक है। ऑप्शन बी यहाँ पर सही है, डेवलपमेंट डेवलपमेंट अल्टरनेटिव्स, ठीक है। तो ये क्या करती है, ये एक एनजीओ है जो भारत को जो भारत की जो है पर्यावरणीय रिपोर्ट देती है, ठीक है, पर्यावरणीय रिपोर्ट देती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा हाँ, एक चीज़ यहाँ से इंपॉर्टेंट ये हो सकता है, इसकी स्थापना आपसे पूछ सकता है कहीं पर, तो इसकी स्थापना कब हुई थी दोस्तों? ये हुई थी 1982 में, ठीक है। तो 1982 में इसकी स्थापना हुई थी। चलिए आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पश्चिमी घाट इलाके के संरक्षण की आ, आ, सिफारिश किस विशेषज्ञ ने की थी? तो भाई पश्चिमी घाट इलाके के संरक्षण की सिफारिश की जो सिफारिश की थी उनका नाम था दोस्तों माधव गाडगिल, यानी कि डॉक्टर माधव गाडगिल जो है इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। तो ये विशेषज्ञ थे, इन्होंने जो है पश्चिमी घाट इलाके के संरक्षण की सिफारिश की थी दोस्तों, ठीक है। चलिए आगे है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निम्नलिखित में से भारत सरकार की कौन सी योजना क्योटो प्रोटोकॉल के स्वच्छ विकास तंत्र के अंतर्गत आती है? भाई कौन सी भारत सरकार की ऐसी योजना है जो क्योटो प्रोटोकॉल के स्वच्छ विकास तंत्र के अंतर्गत आती है? किसके अंतर्गत आती है? स्वच्छ विकास तंत्र के अंतर्गत आती है। तो भाई ये है बचत लैंप योजना, ऑप्शन बी इसका ठीक है। कौन सी योजना है? बचत लैंप योजना है। भाई बचत लैंप योजना एक तरह की योजना है जो भारत सरकार के द्वारा चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत लोगों को कम कीमत पर क्या किए जाते हैं, एलईडी बल्ब दिए जाते हैं। कम कीमत पर एलईडी बल्ब जो है दिए जाते हैं ये इस योजना के अंतर्गत। तो ये भारत सॉरी बचत लैंप योजना है भारत सरकार की, ठीक है। चलें आगे बढ़ते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ से आपने सीख ली। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सोलह में चलते हैं। तो अब यहाँ पर जो है आपको मिलान करके बताना है आपको जो सही नहीं है भाई, जो सही नहीं है उसको मिलान करके आपको बताना है। तो आप देखेंगे यहाँ पर दोस्तों चंद्रताल आर्द्र भूमि ये हिमाचल प्रदेश सही है भाई। चंद्रताल आर्द्र भूमि कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में। उसके बाद है पेंगोंग जार, ये जम्मू और कश्मीर, तो ये भी बिल्कुल सही है भाई, ठीक है। पेंगोंग जार कहाँ पर है? जम्मू और कश्मीर में है, सही है। उसके बाद पिछोला झील राजस्थान, तो ये भी सही है। पिछोला झील कहाँ पर है? ये राजस्थान में है, ठीक है। उसके बाद है कोल्लेरू आर्द्र भूमि, तो ये कर्नाटक में नहीं है भाई, ठीक है। तो कर्नाटक में ये नहीं है, तो ये कहाँ पर है दोस्तों? ये है आंध्र प्रदेश में, ठीक है। कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में है, ये गलत है कर्नाटक में। तो हमारा ऑप्शन इस क्वेश्चन के लिए कौन सा सही हो गया? ऑप्शन डी यहाँ पर चुना जाता है, गोल ठप्पा लगाना है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है भाई? भारत का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है? ये तो सभी को पता होगा दोस्तों। इसका आंसर है भारतीय जंगली गधा अभ्यारण्य, ठीक है। भारतीय जंगली गधा अभ्यारण्य जो है भारत का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य है, ठीक है। तो अब ये पूछा पूछ सकता है आपसे ये कहाँ पर है, तो ये कहाँ पर है दोस्तों? ये गुजरात के अंदर है, ठीक है, गुजरात के अंदर है, जो भारत का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य है, ठीक है। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट चीजें यहाँ से आपने देख ली, आगे बढ़ते हैं। जलवायु परिवर्तन के संदर्भ में उष्णकटिबंधीय वायुमंडल में जल चक्र का अध्ययन करने के लिए मेगा ट्रॉपिक्स मिशन के लिए राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र किस देश में स्थित है? तो भाई मेघा मेगा ट्रॉपिक्स मिशन के लिए राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र किस देश में स्थित है? तो ये कहाँ पर है भाई? ये फ्रांस में स्थित है, ठीक है, फ्रांस में स्थित है। एक मिनट में पेन की इंक चेंज कर लूं, चलिए अब ठीक है। तो ये मेगा ट्रॉपिक्स, देखिए मेगा मेगा ट्रॉपिक्स मिशन के लिए राष्ट्रीय अंतरिक्ष केंद्र किस देश में स्थित है? हमने कहा ये फ्रांस में स्थित है दोस्तों, ठीक है। तो अब यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट चीज अगर देख लिया जाए तो जो है जलवायु परिवर्तन के संदर्भ में उष्ण कटिबंधीय वायुमंडल में जल चक्र का अध्ययन करने के लिए जो है इसकी स्थापना फ्रांस में की गई है, ठीक है। चलो इतना देख लिया आपने, आगे बढ़ते हैं। सेविल रणनीति जो मैड्रिड एक्शन प्लान में अपनाई गई थी, देखिए सेविल रणनीति जो किस में अपनाई गई थी, मैड्रिड एक्शन प्लान में अपनाई गई थी, उनमें से कौन सा निम्नलिखित से संबंधित है?
तो भाई ये कौन सा संबंधित है? ये वन्यजीव रिजर्व इससे संबंधित है, ठीक है। ऑप्शन ए यहाँ पर को ठीक है भाई, ठीक है। तो सेविल रणनीति किस में अपनाई गई थी? तो मैड्रिड एक्शन प्लान में अपनाई गई थी। इस चीज को आपको ध्यान रखना है, किस में अपनाई गई थी ये भी पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, आर्गोग्राफ क्या प्रदर्शित करता है? भाई आर्गोग्राफ क्या प्रदर्शित करता है? तो आर्गोग्राफ जो है क्या प्रदर्शित करता है? ये जलवायु में जलवायु और फसलों के प्रकार को प्रभाव सॉरी प्रदर्शित करता है आर्गोग्राफ, ठीक है। आर्गोग्राफ क्या प्रदर्शित करता है? जलवायु में जलवायु और फसलों के प्रकार को प्रदर्शित करता है, ठीक है, यानी कि दिखाता है, शो करता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। पारिस्थितिकी स्थायी अर्थव्यवस्था है, पारिस्थितिकी स्थायी अर्थव्यवस्था है किस आंदोलन का स्लोगन है? तो भाई पारिस्थितिकी जो है स्थायी अर्थव्यवस्था है, ये किस आंदोलन का स्लोगन है, किस आंदोलन में ये नारा दिया गया था? तो ये चिपको आंदोलन में दिया गया था। दोस्तों आपको पता ही है उत्तराखंड का एक प्रमुख आंदोलन है चिपको आंदोलन, ठीक है। तो पारिस्थितिकी स्थायी अर्थव्यवस्था है, ये चिपको आंदोलन का नारा है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद है बंगाली देशी किसकी हाइब्रिड वैरायटी है? तो बंगाली देसी, भाई यहाँ पर क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे आप, बंगाली देसी जो है किसकी हाइब्रिड वैरायटी है? तो ये किसकी हाइब्रिड वैरायटी है दोस्तों? ये रुई की हाइब्रिड वैरायटी है बंगाली देसी, ठीक है। तो ये बंगाली देसी एक प्रकार की रुई की ही हाइब्रिड है, इस चीज को आपको ध्यान रख लेना है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है जलवायु परिवर्तन एक्शन प्लान पर कार्य करने वाले भारत का पहला प्रदेश कौन सा है? भाई किस पर काम करने वाला? जलवायु परिवर्तन एक्शन प्लान पर काम करने वाला भारत का पहला प्रदेश कौन सा है? तो ये दिल्ली है दोस्तों, ठीक है। तो दिल्ली पहला प्रदेश है इस पर काम करने वाला, इसको ध्यान रखना आपने, इसको ध्यान रखना है क्योंकि क्वेश्चन पूछा जा सकता है कहीं से भी। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस विश्वविद्यालय में विश्व बैंक द्वारा एकीकृत समुद्री क्षेत्र प्रबंधन परियोजना के लिए nation national centre for sustainable coastal zone management की स्थापना की गई? National centre for sustainable coastal zone coastal zone management की स्थापना की गई है। तो ये किसके लिए की गई? अन्ना विश्वविद्यालय चेन्नई के लिए दोस्तों, अन्ना विश्वविद्यालय चेन्नई, ठीक है। तो अन्ना विश्वविद्यालय चेन्नई में इसकी स्थापना की गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है पारिस्थितिकी टास्क फोर्स का गठन कब हुआ था? तो पारिस्थितिकी टास्क फोर्स, देखिए पारिस्थितिकी टास्क फोर्स का गठन कब हुआ? तो ये 1982 में हुआ। ऑप्शन ए यहाँ पर ठीक है भाई, ठीक है, 1982 में इस फोर्स का गठन किया गया था, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है Like minded mega diverse countries में सदस्यों की संख्या है, तो like minded mega diverse countries में सदस्यों की कितनी संख्या है? तो भाई ये कितनी संख्या है यहाँ पर को आपको बताना है। तो इसमें सत्रह देश हैं टोटल, ठीक है। कितने देश हैं भाई? सत्रह देश हैं, यानी कि इसके सत्रह सदस्य हैं। अगर आपसे इनके नाम पूछ लेता है तो नंबर एक इसमें आप बता देंगे, एक ऑस्ट्रेलिया है दोस्तों, और उसके बाद ब्राज़ील है, और चीन है, ठीक है, चाइना है इसमें, और कोलंबिया है, ठीक है, कोलंबिया है, और उसके बाद इसमें कॉन्गो है दोस्तों, ठीक है, कॉन्गो, कॉन्गो इसमें है, और उसके बाद इक्वाडोर है इसमें, इक्वाडोर, और उसके बाद दोस्तों इसमें भारत भी है, इंडिया, इंडोनेशिया इसमें है, और मेडागास्कर है, ठीक है, और मैक्सिको है, ठीक है, मैक्सिको भी इसमें है, और उसके बाद दोस्तों इसमें आ, कौन सा देश था, और पापुआ न्यू गिनिया है इसमें, पापुआ न्यू गिनिया है, पेरू इसमें है, और उसके बाद फिलीपींस भी है, फिलीपींस और साउथ अफ्रीका है, ठीक है, साउथ अफ्रीका के बाद यूएसए है इसमें, और वेनेजुएला भी इसके अंदर आता है। यानी कि कुल मिला के कितने देश हैं यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर कुल मिला के सत्रह देश हैं, ठीक है, सत्रह इसके सदस्य कंट्रीज हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, पक्षियों की विलुप्त डोडो प्रजाति किस देश में पाई जाती थी? तो पक्षियों की जो विलुप्त प्रजाति डोडो पक्षी था, आपको पता ही होगा, तो वो प्रजाति किस देश में पाई जाती थी? तो इसका सही जवाब है दोस्तों मॉरिशस में, ठीक है। तो डोडो पक्षी मॉरिशस का एक स्थानीय पक्षी था दोस्तों, ठीक है, कहाँ, यहाँ का क्या था ये, ये स्थानीय पक्षी था ये, ठीक है। और मानव द्वारा अत्यधिक शिकार करने के कारण लगभग जो है सत्रहवीं शताब्दी में इसका जो है ये विलुप्त हो चुके थे, ठीक है। सत्रह सत्रहवीं शताब्दी में क्या हुए, ये विलुप्त हो गए दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन है, ग्लोबल बीस, ग्लोबल सॉरी टू हंड्रेड क्या है भाई, ग्लोबल टू हंड्रेड क्या है? तो ये ग्लोबल टू हंड्रेड क्या है दोस्तों, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ द्वारा संरक्षण के लिए तय किए गए दो सौ इको रीजन की लिस्ट है ये। दो सौ इको रीजन की क्या है, लिस्ट है भाई ये। 200 eco regions decided by W W F for conservation world wide fund, ठीक है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही है, यानी कि ग्लोबल 200 क्या है आपको पता चल गया। आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर 29 है, भारत में निम्नलिखित में से किस पर स्वच्छ ऊर्जा उपकर लगाया जाता है? तो किस पर जो है भारत में स्वच्छ ऊर्जा उपकर लगाया जाता है? तो इसका सही जवाब दोस्तों देखिए आप, गृह निर्मित कोयला पर और आयातित कोयला, इन दोनों पर जो है ये कर लगाया जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, स्वच्छ ऊर्जा उपकर इन दोनों पर लगाया जाता है, ये आपने देख लिया। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, डीडीटी कौन सा प्रदूषण उत्पन्न करता है? ठीक है, डीडीटी जो है कौन सा उप प्रदूषण उत्पन्न करता है? तो ये देखिए वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण और मिट्टी प्रदूषण ये सभी उत्पन्न करता है, यानी कि ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा आपका, ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा, उपर्युक्त सभी इसका सही जवाब है। ठीक है, तो उपयुक्त सभी इसका सही जवाब है। वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण और मिट्टी तीनों प्रकार का प्रदूषण ये डीडीटी उत्पन्न करता है। चलिए चलिए ठीक है दोस्तों, तो आज के सेशन के 30 क्वेश्चन हमने डिस्कस कर लिए। मेरे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। और एक चीज़ कहना चाहूँगा, हमारे टेलीग्राम पर ज्वाइन करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, इंस्टाग्राम पर भी हमको फॉलो कर लो दोस्तों। ठीक है, ट्विटर, यूट्यूब, फेसबुक पेज और वेबसाइट और ईमेल सारे एड्रेस आपको यहाँ पर स्क्रीन में देखने को मिल रहे हैं। इन सभी ये सभी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे, तो हमें हर जगह पर फॉलो कर लो दोस्तों। इंस्टाग्राम पे हमें हमारा जो चैनल है इसको ज़रूर फॉलो कर लेना आप, और बाकी टेलीग्राम पर ज्वाइन करके आप वहां से ये पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं दोस्तों आप सभी को, धन्यवाद।